नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। आई नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर। jewar international airport को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ड्रीम प्रोजेक्ट कहा जाता है। इसे लेकर इलाके के लोगों को भी तमाम उम्मीदें हैं। आज इसका शिलान्यास होने के बाद उम्मीद है कि नवंबर 2024 तक इस एयरपोर्ट से उड़ान शुरू हो जाएगी। अब वो दिन दूर नहीं जब देश विदेश जाने के लिए दिल्ली एनसीआर के लोगों के पास सिर्फ इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट इकलौता विकल्प नहीं होगा। माना जा रहा है कि 2024 में jewar airport ऑपरेशनल हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गौतम बुद्ध नगर के जेवर में noida international airport की आधारशिला रखेंगे। jewar airport में कुल पांच रनवे होंगे और पहले चरण में दो रनवे बनेंगे, जबकि दूसरे चरण में इसे बढ़ाकर पांच रनवे कर दिया जाएगा और इस एयरपोर्ट को कुल तीन हजार तीन सौ एकड़ जमीन पर बनाया जाएगा। इसकी लागत तीस हजार करोड़ के करीब आएगी। PM मोदी jewar airport का आज उद्घाटन करने जा रहे हैं, जो योगी आदित्यनाथ का ड्रीम प्रोजेक्ट कहा जाता था। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता गौरव हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। तो गौरव, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है, आज किस तरीके से आज इसका शिलान्यास होने जा रहा है?
ये विश्व का पांचवा सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा और इसके साथ ही एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट ये कहलाएगा। अभी उत्तर प्रदेश में अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में अब तक तीन अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट चल रहे हैं, जिसमें लखनऊ, कुशीनगर और वाराणसी, अब तक ये ही इंटर, इंटर, इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। इसके बाद अब अयोध्या में भी एयरपोर्ट का काम शुरू हो चुका है, वहाँ भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जा रहा है, आध्यात्मिक नगरी है। और इसके बाद अब जेवर में भी एशिया के सबसे बड़े एयरपोर्ट की शिलान्यास आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ करेंगे। अगर एयरपोर्टों की बात करें तो देश भर में लगभग लगभग चौंतीस अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट हैं, जिसमें अब तक सबसे ज़्यादा एयरपोर्ट केवल तमिलनाडु और केरल राज्य में है, जहाँ पर चार चार इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। पर उत्तर प्रदेश 2024 के बाद देश का पहला राज्य होगा जहां पर पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट होंगे। तो बड़ी उपलब्धि उत्तर प्रदेश को मिलने जा रही है, जनता के लिए बड़ी सौगात है। लगभग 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 तैंतीस सौ करोड़, तैंतीस सौ एकड़ में ये एयरपोर्ट बनाया जा रहा है और लगभग लगभग इकतीस हज़ार करोड़ की इसकी लागत रहेगी। बड़ा एयरपोर्ट रहेगा, एशिया का सबसे बड़ा और विश्व का पांचवा सबसे बड़ा एयरपोर्ट jewar airport कहलाएगा।
गौरव, जिस तरीके से बोला जा रहा है इस एयरपोर्ट के माध्यम से तमाम लोगों को रोजगार मिलेगा, तो किस तरीके से रोजगार देने की बात कही जा रही है?
देखिए, एयरपोर्ट जहाँ बनता है सबसे बड़ी बात तो वहाँ ये है कि वहाँ पर तमाम जो विश्व स्तरीय सुविधाएँ होती हैं वो मिलती हैं, चाहे प्लाजा की बात करें या अन्य चीज़ों की बात करें, चाहे खान पान संबंधी चीज़ों की बात करें या वहाँ पर जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वहाँ की बात करें, तो कई तरह के रोजगार का सृजन होता है, क्योंकि एयरपोर्ट है, बड़ी जगह है, प्रीमियम जगह है और लोग वहाँ आते जाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है, तो निश्चित तौर पर पर्यटन को भी बहुत बड़ा बढ़ावा मिलेगा। और जो, जो अब तक उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ है कि पाँच सबसे बड़े एयरपोर्ट यहाँ बनेंगे, तो ये भी अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है और निश्चित तौर पे आने वाले भविष्य में रोजगार का भी बेहतर साधन jewar airport बन सकेगा।
गौरव, जिस तरीके से बेनिफिट्स, इसमें बेनिफिट्स की भी बात की जा रही है, तो बेनिफिट्स में क्या-क्या फायदे रहेंगे एक आम जनता को? कहा, ये भी कहा जाता है कि इसकी जो यात्रा होगी काफी सुगम होगी और काफी सस्ते में यात्रा कर पाएंगे, जिससे रोजगार को बढ़ावा मिलेगा। तो कौन-कौन से और बेनिफिट्स मिलेंगे आम जनता को?
देखिए, मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, विश्व का पांचवा सबसे बड़ा रहेगा, एशिया का पहला सबसे बड़ा एयरपोर्ट रहेगा, तो निश्चित तौर पर रनवे ज़्यादा होंगे। हालांकि अभी दो रनवे की बात हुई है, पर पांच और रनवे होंगे, तो निश्चित तौर पर जितने अधिक रनवे होते हैं उतने अधिक फ्लाइट्स हम लोग ले जा सकते हैं और तमाम फ्लाइटों को जो कि सस्ती और यानी कम रियायत में जो रियायत में जो है आपको हवाई यात्रा उपलब्ध कराती हैं, वो फ्लाइटें भी यहाँ पर जा सकेगी। तो निश्चित तौर पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट रहेगा तो फ्लाइट की सुविधा भी ज़्यादा से ज़्यादा रहेगी और ज़्यादा फ्लाइट होने के कारण यहाँ पर आपको किराया भी मन मुताबिक भी मिल सकेगा। और माना जा सकता है कि रोजगार के माध्यम से भी जो आपने कहा कि रोजगार, तो जहां पर इस तरह का बड़ा एयरपोर्ट होता है तो वहां के जो आसपास का एरिया है वो वैसे भी रोजगार के रूप में सृजन हो जाता है, क्योंकि वहां पर चाहे खान पान संबंधी हो, चाहे ट्रांसपोर्ट संबंधी हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, तो वहां पर जहां पर जब वहां पर एयरपोर्ट बनता है तो पर्यटन की दृष्टि से देखा जाए या रोजगार की दृष्टि से, रोजगार की दृष्टि से देखा जाए तो बेहतर ही वहां पर प्रयास मिलते हैं। और सरकार इस मामले में आगे भी कई तरह के इंफ्रा प्रोजेक्ट वहां पर लगाएगी, जिससे वहां पर रोजगार के बेहतर साधन सुगम हो सकें।
और कौन-कौन से विदेशों में हम यहाँ से यात्रा कर पाएंगे?
देखिए, अभी तो अभी जो अगर हम बात करें तो अ, हमारे पास लखनऊ ये जो एयरपोर्ट है वहाँ से आपका विदेश में यात्रा कर सकते हैं। कुशीनगर अभी हाल में बना है जहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उद्घाटन किया गया था। वाराणसी एयरपोर्ट है, वहाँ से भी हम कहीं की भी यात्रा कर सकते हैं, पूरे विश्व में हम कहीं भी जा सकते हैं। और अयोध्या में बन रहा है, वहाँ भी शिलान्यास हो चुका है। और अब जब जे jewar airport बनेगा तो मान सकते हैं कि यूरोप और अमेरिका और तमाम ऐसे देश हैं जहाँ पर डायरेक्ट फ्लाइट यहाँ से जाएगी।
इसके फ्लाइट का शुभारंभ कब से, कौन से साल से शुरू हो जाएगा, जिससे लोग आ, आना जाना जिससे लोगों का शुरू हो जाएगा?
फ्लाइट का शुभारंभ कब से हो जाएगा, कब से शुरू हो जाएगा।
आप आवाज सुन पा रहे हैं गौरव?
जी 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 जी।
हाँ, तो ये जो फ्लाइट जिसका शुभारंभ आज शिलान्यास होने जा रहा है, इस फ्लाइट्स का शुभारंभ कब से शुरू हो जाएगा? ये जो एयरपोर्ट का काम है वो कब तक पूरा हो जाने के आसार बताए जा रहे हैं?
देखिए, मुख्यमंत्री का ड्रीम प्रोजेक्ट है और कहा जा रहा है 24 दिसंबर 2024 तक इसका जो पूरा हो जाएगा, इसका यानी निर्माण हो चुका होगा। तो माना जा सकता है कि नव वर्ष यानी 2025 में हो सकता है इसका शिलान्यास यानी इसका कार्यक्रम जो है शुरू कर दिया जाए और इसको जनता के लिए खोल दिया जाए। फिलहाल अभी तक जो जानकारी मिल रही है वो लगभग 24 दिसंबर 2024 तक इसका निर्माण कार्य को पूरा करने की जो प्रोजेक्ट दिया गया है वो लगाया गया है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ड्रीम प्रोजेक्ट है, तो निश्चित तौर पर समय, समय अवधि के पहले ही इसको पूरा करने का प्रयास किया जाएगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया गौरव हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। आज उत्तर प्रदेश वासियों को एक बड़ी सौगात मिलने जा रही है, जिसमें jewar airport का आज शिलान्यास होने जा रहा है, जिस जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। सीतापुर में आज होने वाले बूथ अध्यक्ष सम्मेलन में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह शिरकत करेंगे। वहीं साथ ही उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा भी साथ में मौजूद रहेंगे। आपको बता दें कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 15 जिलों के करीब चालीस हजार बूथ अध्यक्षों का 2022 विधानसभा चुनाव में बूथ जीतो चुनाव जीतो का मंत्र देंगे। कार्यक्रम को लेकर बीजेपी जिला अध्यक्ष अचिन मल्होत्रा के नेतृत्व में तैयारियां जोरों पर है। मिलिट्री ग्राउंड पर इस सम्मेलन को लेकर तैयारियां जोर शोर से की गई हैं। खबर सीतापुर से है, जहां आज राजनाथ सिंह और दिनेश शर्मा का दौरा होने जा रहा है। जहां सीतापुर से 15 जिलों को साधेंगे राजनाथ सिंह। सीतापुर में आज होने वाले बूथ अध्यक्ष सम्मेलन में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और दिनेश शर्मा के मौजूद रहेंगे। जहां रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 15 जिलों के करीब चालीस हजार बूथ अध्यक्षों को 2022 विधानसभा चुनाव में बूथ जीतो चुनाव जीतो का मंत्र देंगे। कार्यक्रम को लेकर बीजेपी जिला अध्यक्ष अचिन मल्होत्रा के नेतृत्व में तैयारियां जोरों पर की गई हैं और ये तैयारियां मिलिट्री ग्राउंड पर इस सम्मेलन को लेकर तैयारियां की गई हैं।
और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता गौरव लाइव जुड़ चुके हैं। तो गौरव, किस तरीके की आज जो दौरा होने वाला है राजनाथ सिंह का, तो किन-किन जिलों में ये दौरा करने वाले हैं और कितने दिन का इनका ये सफर रहेगा?
देखिए श्वेता, मैं आपको बता दूँ कि जिस तरह जैसे जैसे चुनाव पास आ रहे हैं वैसे वैसे उत्तर प्रदेश सरकार की गतिविधियाँ बढ़ती जा रही हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद दौरे कर रहे हैं और उनके साथ ही साथ जो दोनों उप मुख्यमंत्री हैं, चाहे दिनेश शर्मा की बात करें चाहे केशव प्रसाद मौर्य की बात करें, दोनों लगातार दौरे कर रहे हैं और साथ ही साथ संगठन की गतिविधियों पर भी नजर बनाए हुए हैं, क्योंकि बहुत बड़ा चुनाव है और जिस तरह से विपक्ष तमाम संगठनों को, तमाम छोटी बड़ों को लेकर रैलियां कर रहा है, उससे भी ये माना जाता है कि जनता के बीच अपनी व्यवस्था बनाने लगा है, अपना रुझान बना रहा है, जनता के बीच अपना जो समर्थन बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। तो उत्तर प्रदेश की जो सरकार जो है योगी सरकार है, वो भी लगातार दौरे कर रही है। माना जा सकता है सीतापुर में भी आज जो बड़ा सम्मेलन है, जो कि बूथ अध्यक्षों का सम्मेलन है, बत्तीस हजार बूथ अध्यक्ष उस सम्मेलन में रहेंगे। आपको बता दूं कि जो केंद्रीय रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उनका उनको जो है आपका काशी अवध क्षेत्र का प्रभारी बनाया गया विधानसभा का। और अवध क्षेत्र की बात करें पंद्रह जिले आते हैं जहां पर लगभग लगभग बयासी विधानसभा सीट है, जहां पर पिछले दो हज़ार सत्रह के चुनाव में बासठ सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने जीत दर्ज की थी। तो माना जा सकता है कि उन सीटों पर तो जीत दोहरानी ही दोहरानी है, साथ ही साथ ही जिन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी हारी थी उसको लेकर प्रयास किए जाएंगे और बत्तीस हजार बूथ अध्यक्ष को संबोधित किया जाएगा। वहाँ बड़ा सम्मेलन है जो कि सीतापुर के मिलिट्री ग्राउंड में किया जाएगा, जहाँ पर राजनाथ सिंह भी रहेंगे, उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा भी रहेंगे, अजय मिश्रा टेनी भी वहां पर रहेंगे। इसके साथ साथ कैबिनेट मंत्री रमापति शास्त्री के अलावा तमाम विधायक उस सम्मेलन में शामिल होंगे और बूथ अध्यक्षों को आगामी चुनाव को लेकर रणनीति बनाएंगे और गुण देते नजर आएंगे।
बूथ अध्यक्ष सम्मेलन के पीछे क्या रणनीति है, क्या मंशा है बीजेपी सरकार की?
देखिए, बूथ अध्यक्ष का सबसे बड़ा काम जो होता है वो अलग अलग बूथ का एक अध्यक्ष होता है, जो कि उस बूथ में जनता को आपका चुनाव मतदान केंद्र तक लाने का और साथ ही साथ उनका वोट अपने पाले में करने का जो प्रयास होता है बूथ अध्यक्ष का होता है। और बूथ अध्यक्ष की बहुत बड़ी भूमिका होती है, क्योंकि जब प्रत्येक बूथ ही आपका क्लियर होता है, उसमें रणनीति बनाई जाती है, तभी प्रत्येक मतदान केंद्र पर भाजपा के समर्थन में प्रयास किए जाते हैं कि उनको सीटें मिलें और भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार है वो जीते। तो बूथ अध्यक्षों की जो भूमिका होती है बहुत बड़ी होती है। इसको लेकर ही बूथ अध्यक्ष को सम्मेलन करना बहुत आवश्यक होता है। और भारतीय जनता पार्टी जो कि अभी तक सामाजिक सम्मेलन कर रही थी, अब सामाजिक सम्मेलनों के बाद अब बूथ अध्यक्षों को सम्मेलन किया जा रहा है, जिसके तहत आज सीतापुर में बत्तीस हजार बूथ अध्यक्ष का सम्मेलन किया जा रहा है, जिसमें कि लगभग लगभग अवध क्षेत्र की पंद्रह जिलों की जो बयासी विधानसभा सीटों हैं उनको लेकर रणनीति बनाई जाएगी और उनको भारतीय जनता पार्टी में उसको किस तरह जिताना है इसकी रणनीति और रूपरेखा तैयार की जाएगी।
गौरव, जिस तरीके से बूथ अध्यक्ष सम्मेलन लगातार चल रहा है, आज फिलहाल राजनाथ सिंह सीतापुर पहुंचे हैं, तो क्या ये सम्मेलन आगे भी चलता रहेगा? क्या राजनाथ सिंह और दिन भी इस तरीके के सम्मेलन करेंगे?
जी, राजनाथ सिंह का अभी मैं आपको बता दूं कि लगभग लगभग सत्ताईस तारीख तक उत्तर प्रदेश में रहेंगे। आज सीतापुर में रहेगा, माना जा रहा है कि बनारस भी उनका कार्यक्रम रहेगा। अभी हाल में जेपी नड्डा आए थे, जो कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो भी वहाँ पर कानपुर गए थे और कानपुर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी वहाँ पर जो कानपुर और अवर जो कानपुर और बुंदेलखंड क्षेत्र के जो बूथ अध्यक्ष हैं उनका सम्मेलन आयोजित किया गया था और वहाँ पर भी चुनाव को लेकर रणनीति बनाई गई थी। तो मैं आपको बता दूँ कि अब आगामी इस महीने में देखा जाए तो बूथ अध्यक्षों के सम्मेलन चलते रहेंगे, क्योंकि बूथ अध्यक्ष की ही भूमिका बहुत बड़ी होती है अपने अपने बूथ पे भारतीय जनता पार्टी के पाले में मतदान कराने के लिए और जनता से समर्थन जुटाने के लिए उनकी जो भूमिका है महत्वपूर्ण है। इसलिए बूथ अध्यक्ष का सम्मेलन भारतीय जनता पार्टी द्वारा शुरू कराया जाएगा और कई बड़े नेता भी इन सम्मेलनों में शिरकत करेंगे और उन बूथ अध्यक्षों को आगामी चुनाव को देखते हुए रणनीति बनाते नजर आएंगे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया गौरव हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। तो आज सीतापुर के 15 जिलों का दौरा है जहां बूथ अध्यक्ष सम्मेलन किया जाएगा। राजनाथ सिंह के साथ में दिनेश शर्मा भी मौजूद रहेंगे और लगातार इस तरीके के सम्मेलन कर रही है बीजेपी सरकार, ताकि आने वाले 2022 का जो विधानसभा का चुनाव है उसमें बीजेपी अपनी पैठ बना सके। और अब तक की खबरों में फिलहाल बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।